विवर्स हेरफॉल के बहुत सारे कारण हो सकते हैं और इसमें कुछ चीजें बहुत इंपोर्टन्ट हैं सबसे पहली बात तो यह है कि आपको यह जानना बहुत जरूरी है कि आपको हेरफॉल हो क्यों रहा है क्योंकि हेरफॉल होने के बहुत सारे कारण होते हैं तो अगर कोई medicine बालों के लिए use कर रहे हैं तो उसके पीछे अगर उन्होंने ठीक से उन कारणों को नहीं जाना है तो हो सकता है कि आप राइट प्लेस पर नहीं पहुंचे हैं या हो सकता है आपका राइट ट्रीटमेंट नहीं है तो आज हम यह जानेंगे इस वीडियो में कि आप किस category में है और आपको पता होना चाहिए कि आपका hair fall किस कारण से है तो कुछ common कारण है जिनकी वज़े से hair fall होता है हम गंबीर कारणों की बात यहां नहीं करेंगे normal चीज़ों की बात करेंगे तो उन पर हम उनको आज जान लेते हैं कि वो कौन-कौन से ऐसे कारण है जिनकी बाल उग आता है और उसका एक time period होता है उस time period में उसे आ जाना होता है लेकिन अगर वो उस समय में नहीं आया तो हो सकता है हमें यह लगेगी हाँ hair fall की समझ से शुरू हो गई और बाल कम हो रहे हैं नएवाल नहीं आ रहे हैं दूसरा है कि कोई गंबीर बिमारी या सरजरी या कोई ऐसी घटना जिसका बहुत बड़ा असर आप पर हुआ है और इस तरीके के केस काफी hospitals में आते हैं और जहां stress और depression के केस आते हैं उसमें ऐसा भी देखा गया है कि highly depression में जाने की वजह से भी लोगों का hair fall शुरू हो जाता है तो यह एक कारण भी है और depression में जाने का कारण कोई घटना भी हो सकती है या फिर ऐसा काम जो आप काम करने में सक्षम नहीं है और उस काम का आप के उपर बहुत ज्यादा बोज है तो यह भी एक कारण इस hair fall को हो सकता है महिलाओं से जोड़े हुए भी कुछ ऐसे issues होते हैं जिनकी वज़े से उनको hair fall होता है जैसे pregnancy है या फिर महिलाओं में जो महिलाओं बर्थ कंट्रोल करने के लिए जो पिल्स का यूज करती हैं अगर उनको वह discontinue कर देती है तो कभी-कभी इस इस्तिती में भी hair fall को देखा जाता है और मैनोपॉस की इस्तिती में भी कुछ महिलाओं करती है कि उनको hair fall हो रहा है इसमें कुछ medical conditions भी है जिसके कारण हो सकता है आपको hair fall हो जिसमें पहला है आपको हो सकता है thyroid हो जिसकी वजह से hair fall हो रहा है जो आजकल बहुत common हो गया है दूसरा है alopecia जिसमें शरीर के किसी भी जगह पर कहीं पर भी एक particular area के बालों का गिर जाना और वहां पर गोला सा बन जाना और वहां पर बालों का बिलकुल वहां पर खतम हो जाना तो यह भी एक तरीके की अलग समस्या है और साथी साथ skin infection और इसकी वजह से भी बालों में दिक्कत पैदा हो जाती है और हमारा hair fall शुरू हो जाता है इसके अलावा भी अगर हम यहां पर discuss करेंगे तो बहुत सारे ऐ assess करने की कोशिश करेंगे कि इन जो भी अबने अभी कारण बताए इन में से हम किस कटेगरी में आते हैं क्या हमें कोई stress है क्या हमें कोई कि ऐसी टेंशन है या हमने कुछ पिछला समय ऐसी टेंशन में गुजारा है या गुजार रहे हैं जिसकी वज़े से हमें stress हो रहा है या कुछ physical medical conditions हमारी ऐसी है जिसकी वज़े से हमें hair fall हो रहा है या फिर हमें कोई skin की ऐसी problem है जिसका हमें सही और सटिक treatment चाहिए अब अग जा सकते हैं और बहुत आसानी से आप वहां पर treatment ले सकते हैं अगर आपको hair fall किसी mental stress की वज़े से है काम की वज़े से है जौब की conditions की वज़े से है या फिर घरेलू कोई समस्या की वज़े से है तो आपको इसके लिए अपने नजदी की जिलास्पताल में जाकर वहां के मां से के काई जो की आपको आपके जिलास्पताल में काम कर रहे हैं पिछले कई सालों से और इसमें अगर आप जाएंगे तो वहां पर आपका assessment होगा कि आपको problem है या नहीं वहां पर counselors भी हैं psychologist भी हैं doctors भी हैं वो आपको assess करेंगे कि क्या वागई में आपको problem है अगर वहां प आपकी एक तो stress की problem सही होगी साती साथ जिस stress की वजह से आपका hair fall हो रहा था वो automatically अपने आप आगे चलके धीरे-धीरे ठीक हो जाएगी similarly अगर आपको skin की problem है आपको लगता है कि मुझे तुचा की कोई दिक्कत है जिसकी वजह से मुझे ये hair fall है तो simply आप उसके लिए अपने नस्दीक के जिला अस्पताल में जा सकते हैं वहां के skin department में दिखा सकते हैं अगर वहां नहीं है तो आपकी जो मंडल स्थर की जो हॉस्पिल से वहां भी definitely मिल जाएंगे तो आप एक बार जुरूर ट्राइ करें अपने नस्दीक के जिला अस्पताल में या फिर मंडल स्थर के हॉस्पिल में आपको वहां पर skin specialist मिल जाएंगे अगर आप वहां पर दिखाएंगे तो वहां से आपको जो prescription है best prescription भी मिलेगा और इस समस्या से चुटकारा भी मिल जाएगा तो ये दो जो जगहें मैंने आपको बताई है वो government setup में है जहां से आपके पैसे बचेंगे अगर आप यही दो setup में कहीं बाहर compare करेंगे बहुत महगा एलाज है चाहे वो मानसिक एकाई की अगर हम बात करें या फिर हम skin specialist की बात करें इसकिन का treatment भी बाहर बहुत महगा है त अगर आपको यह सवाल हो जाता है कि अगर आपको यह समस्या है तो हम shampoo कौन सा यूज करें I think so कि जब आप कोई भी shampoo खरी दें तो सबसे पहले उसके पीछे के key integrants को जरूर देखें लेकिन होता यह है कि जब हम मार्केट में जाते हैं तो हम वो shampoo चूज करते हैं जिसके धेर advertisement हम रोज देखते हैं लेकिन कोशिश करिए next time से कि जब आप कोई भी shampoo खरी दें तो एक तो वो medicated होना चाहिए दूसरा उसके जो key integrants है वो अच्छे होने चाहिए यानि जिस combination से वो बना है उसमें chemical combinations नहीं होने चाहिए आजकल जितने भी shampoo market में भरे हुए हैं उसमें almost ज्य आने से कोई फाइदा नहीं होगा तो आगे से ध्यान रखिए कि जब आप खरीदने चाहें तो कोशिश करें कि आप एक ऐसा shampoo खरीदें जो आपके लिए ठीक हो परस्नली अगर में से आगर आप पूछते हैं कि आपको कौन से shampoo खरीदना चाहिए तो I think so कि इस समय जो homeopathy का एक ब्रांड है जो विजल कंपनी का है जिसका नाम आर्नी का hair scalp shampoo है I think यह shampoo काफी ठीक है क्योंकि इसके जो की इंडिगरेंट्स पर अगर हम नज़र डालें तो उसमें आर्नी का मॉन्टाना है जो खुद में अपने आप में एक मेडिसिन है और जो जितने भी मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हैं जो hair fall की treatment को करते हैं वो इस दवा को देते भी है तो यह दवा उलड़ी इसमें पड़ी हुई है और दूसरा जावरंडी भी इसमें उलड़ी मिला हुआ है तो यह इसमें देख रहे हूंगे आप पीछे में कोई ज्यादा चीजों का combination नहीं है तीन से चारी चीजें इसमें मिली हुई है जिसके combination से यह मिलकर बना है तो इसमें इस तरीके की brand को आप खरीदें और यहीं नहीं अगर इस तरीके की कोई दूसरे brand है तो उन पर नजर डालें और उनको use करें this is the good और यह family में कोई भी use कर सकता है इससे अगर scalp की problem में तो तो भी नहीं होगी जो डंटर की problem में भूबी नहीं होगी साथी साथ अगर hair fall है तो वह नहीं होगा इसमें सबसे पहले आप देखा होगा आपने आपकी जो घर में shampoo रखे हो आप उससे compare करिएगा कि उसमें और इसमें कितने chemical का जो मिलाव है वह है जो आप shampoo use करते हैं उसम कितने तरीके chemicals हैं तो आपको खुश समझ आ जाएगा मैं किसी दूसरे shampoo का नाम नहीं लूगा कि उसमें कितने chemicals होते हैं तो कोशिश करिए कि इस तरीके के आप brand को preference दें अगर आपको यह वीडियो सही लगता है या यहां पर दीगई information सही लगती तो आप इसको like ज़रू कि subscribe भी करें आपके like करने से हमने यह पता चलता है कि आपको यह वीडियो कैसे लग रहे हैं और boost of energy भी मिलती है जिसे कि हम अपने profession के साथ भी यहां पर इतना time देते हैं तो लगता है कि आगे अपने viewers के लिए और भी कुछ करना है तो next video में हम आपकी दूसरी समस्याओं पर भी चचा करेंगे और उनके भी best solutions लेका आएंगे till then see you in next video